जिला विदिक सेवा प्राधिकरन अच्मिर्द्वारा एसीड अटेक से पीडितों को विदिक साहेता स्कीम 2016 के प्रभावी क्रियानवाईन के लिए रैवार को महेशे दानन सलसुती विश्युविद्दैले की सेमिनार का आयोचन क्या गया सेमिनार में नयाईग, प्रशासनिक, पुलिस और चिकित्सा अधिकारियों के साथ स्वायम साहता समो, पैनल अधिवक्ता, पैरालीगल वॉलिंटेर्स शामिल हुए इस मौके पर पैनल अधिवक्ता और पैरा लीगल वॉलिंटेर्स के लिए प्रशिक्षन और प्रबोधन कार्य आयूजित किया गया है ताकि उन्हें एसिड हमलों के मामलों पर कारवाई करने की तरीकों की जानकारी दी जा सके और उनकी क्षमता ज्यान और कौशल में वृध अधिकरन द्वारा जारी एसिड अटेक बुकलेट का विमोचन क्या इस मौके पर विशिष्ट अतिती आईजी मालिनी अगरवाल मुख्य वक्ता श्रम नयायले के नयाधिश एस एन टेलर मोटर दुरगटना दावा अधिकरन के नयाधिश अनंत भंडारी और दिल्ली अधिश्वरी देशवाल ने समिनार में एसिड अटेक से पीडितों को साहतार पुलिस की भूमी का विश्वय पर उत्भोधन दिया इस उनुर्ष्टी और हमारे जिला विदिक सेवा प्रादीकरन अजमेर की ओर से सेवत तत्ताद्वान में की जा रही है इस कारहशले में दिल्ली से भी हमने वक्ता बुलाये हैं हमारे जजेज लेबर जैस साब मेंसीटी के जैस साब अनित बंडारी जी हमारे पुलिस अफ अपसरान, पेरा लीगल वालिंटियर्स, पैनल अड्वोकेट्स और कई तरीके के एंजियोज के काम करने वाले वक्ताओं को हमने बुलाया है और इस पर चर्चा की जाएगी Acid Attack के जो पीडित होते हैं उनके पनरवास की, उनके उप्चार की, उनके रात देने की योजनाओं के बारे में यहां पर चर्चा होगी उनको किस तरीके से बचाओं के लिए किया जा सकता है, इस बारे में लोगों को जागरू किया जाएगा acid attack हमारे देश में होने वाली crimes में सबसे ज़ादा serious crimes है acid attack का असर सिर्फ जो victim है उसकी body पे नहीं होता इसके physical effects, economic effects, psychological effects multiple dimension में ये एक victim को affect करता है victim का marriage prospect खराब हो जाता है जैसे कि देखा जाए normally acid के जो victims हैं वो मही लाएं है marriage prospects खराब हो जाते हैं employment prospects नीचे आ जाते हैं, ऐसे लोगों को hire करना बहुत मुश्किल है उनका treatment बहुत महेंगा है तो उनके उपर हर तरीके का एक मार होती है और वो एक normal जिंदगी नहीं जी पाते हैं तो ऐसे victims के लिए rehabilitation बहुत ही एक important step है और ये जो seminar organized कराया है district legal services ने इस university के MD, SU के साथ collaboration में मिलके ये एक बहुत ही positive step है because इससे क्या है कि एक awareness फैलाई जाएगी कानून की कमी नहीं है कानून है जो कि acid attack को ban करता है asset के sales को भी regulate करता है इसके ओपर हमारे पास laws भी हैं judicial वो भी हैं, judgments भी हैं हमारे पास Supreme Court के judgments हैं एक है लक्षमी versus union of India एक है परिवर्तन के इंद्रका judgment लेकिन problem क्या है वो है implementation